दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार। देखिए, आज विपक्ष को, इंडी गठबंधन को बहुत बड़ा झटका लगा विदेशों में जॉर्ज सोरोस को, और वो शख्स जो दुनिया का सबसे बड़ा विद्वान बनता है, भारत के लिए सबसे ज़्यादा काम करने वाला, काली दाढ़ी सफ़ेद बाल वाला सैम पित्रोदा, उनको भी झटका लगा। पूरी इंडी गठबंधन को किसी तरह से चुनाव रोकने के लिए एक बड़ी योजनाबद्ध तरीके से हुआ था कि मोदी को चुनाव आयोग के जरिए रोक दो, इसके लिए हाई कोर्ट गए थे। दिल्ली हाई कोर्ट ने pm modi के भाषणों के खिलाफ याचिका खारिज कर दी। यह योजना ये थी जो 1975 20 जून को हाई कोर्ट के जस्टिस जगमोहन सिन्हा ने जो एक इंदिरा गांधी के खिलाफ, Congress की गवर्नमेंट के खिलाफ डिसीजन दिया था, उसका जवाब देने की योजना थी, मगर विपक्ष उसमें चारों खाने चित्त हो गया, खारिज कर दी गई। अब विपक्ष के पास कोई मुद्दा नहीं रह गया। युद्ध के मैदान पे फेंका गया आखिरी अस्त्र भी इंडी गठबंधन का टाए टाए फिस हो गया। अब देखिए मोदी जी का उनको कोई फर्क नहीं, वो अपने चुनाव प्रचार में लगे जहां जाना है। इसके पहले भी कोशिश हुई थी, इसके पहले आयोग ने आपको बतला रहे हैं, जब चुनाव हो रहे थे तब भी एक अधिकारी ने, जो एक अल्पसंख्यक समाज का अधिकारी था, उसने गाड़ी रुकवा करके मोदी जी की, प्रधानमंत्री जी की तलाशी कराई थी। हालांकि उसके बाद मोदी जी उस पर कुछ भी नहीं बोले। मोदी जी ने उस अधिकारी का चुनाव जीतने के बाद ध्यान रखा था, कोई नुकसान नहीं होने दिया था। ये देश के लोकतंत्र की एक अच्छी पहल है। अब देखिए क्या है, दिल्ली हाई कोर्ट ने क्या है, खारिज कर दी याचिका। परेशान है शाम को पूरे इंडी गठबंधन के लिए बुरी खबर हो गई, सब पस्त हो गए, चुनाव प्रचार प्रभावित हो गया, लोगों के रथ के पहिए धीरे हो गए, धीरे हो गए। पहले सोचा था इन लोगों ने कि नारा लगाएंगे, अरे ओ सामा, अब कहीं कुछ नहीं रह गया, सामा भी चला गया, जनाना भी चला गया और पप्पू भी चले गए, एक आखिरी चला गया पप्पू का दांव। अब देखिए क्या है, हाल ही में दिल्ली उच्च न्यायालय ने कथित नफरत भरे भाषणों के लिए प्रधानमंत्री narendra modi के खिलाफ प्रथम सूचना रिपोर्ट FIR शुरू करने की मांग वाली याचिका खारिज कर दी है। ये भाषण कथित तौर पर राजस्थान और मध्य प्रदेश में दिए गए थे। याचिका में तर्क दिया गया है कि भाजपा अध्यक्ष के नोटिस भेजने के बावजूद भारत के चुनाव आयोग ईसीई ने pm modi के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की। उन्होंने कुछ भाषण दिए राजस्थान वहाँ, मगर जो भाषण खड़गे जी दे रहे हैं, जो भाषण प्रियांक खड़गे दे रहे हैं उनके सुपुत्र जी, जो भाषण और लोग दे रहे हैं उनके लिए आयोग में जाने के लिए किसी की हिम्मत नहीं हो रही है। स्टालिन जो बोल रहे हैं सनातन के खिलाफ, उनके लिए किसी की हिम्मत नहीं हो रही है। एक महिला के साथ मुख्यमंत्री आवास पे हो गए जो महिला आयोग की चेयरमैन, उसके लिए sonia gandhi को नहीं अभी तक चेती कि delhi में केजरीवाल के बंगले में एक महिला के साथ बदतमीजी हुई, अगर वो फोन न कर दें तो आज बहुत बुरा हो जाता, दो जून से ज़्यादा बड़ी घटना। उसके लिए चुप है सब, खामोश। ये देखिए यहाँ पर झटका, न्यायमूर्ति सचिन दत्ता की अध्यक्षता वाली पीठ ने याचिका को गलत धारणा और योग्यता की कमी वाला माना। मतलब सचिन दत्ता जी ने कह दिया, ऑनरेबल जस्टिस सचिन दत्ता जी ने स्पष्ट कह दिया कि उनकी जो टीम थी पीठ ने कि याचिका को गलत धारणा और योग्यता की कमी वाला माना। कोर्ट ने पाया कि ईसी सक्रिय रूप से मामले को संबोधित कर रहा था और इस बात पर जोर दिया कि चुनाव निकाय की ओर से निष्क्रियता मानना अनुचित था। सुनवाई के दौरान याचिकाकर्ताओं को प्रतिनिधित्व कर रहे वकील निजाम पाशा ने सवाल किया कि pm modi के साथ अलग व्यवहार क्यों किया गया और उनके खिलाफ सीधी कार्रवाई क्यों नहीं की गई। निजाम पाशा जो हैं उन्होंने कहा सीधी कार्रवाई प्रधानमंत्री पे क्यों नहीं की। निजाम पाशा हिंदुस्तान का वो बड़ा वकील है जिसके पीछे, जिनके साथ बहुत लोग हैं, बहुत लोग इंडी गठबंधन के तमाम लोग आप सुनना, और उनसे दायर कराई गई जो एक बहुत बड़े वकील, इसमें कोई शक नहीं, मगर उनको क्या हुआ, खारिज हो गई। अब आपको बता दें दूसरी जो सबसे महत्वपूर्ण बात क्या कहा है कोर्ट ने, उनके पास निर्देश देने का अधिकार है कि ईसीई को किसी नोटिस जारी करना चाहिए। इस बात पर जोर देते हुए ईसीआई से प्रतिक्रिया मांगने से पहले FIR दर्ज करने की उम्मीद नहीं की जा सकती है। FIR दर्ज करने की उम्मीद नहीं की जा सकती। वहीं पे कोर्ट में क्यों क्यों नहीं FIR दर्ज हुई, इनको क्यों प्रधानमंत्री को दिया गया? स्पष्ट रूप से कहा गया कि प्रधानमंत्री जी को क्यों अलग व्यवहार किया, उनके खिलाफ सीधी कार्रवाई क्यों नहीं की गई। मैं आपको बता रहा हूं, जो भी भाषण हुए हैं वहां चुनाव आयोग के पर्यवेक्षक सब लोग थे, उनके पास सब एक एक रिकॉर्डिंग है। कोई भी एबनॉर्मल बात होती वो तुरंत immediate within within one minutes में इन्फॉर्म करते हैं। चुनाव आयोग बहुत सख्त है, ट्रांसपेरेंट है, परंतु किसी के रथ को रोकने की ये कोशिश लोग करते हैं और खुद अपना ही रथ के पहिए तोड़वा लेते हैं। ये स्थिति है। आपको और बतला दूं, इसके अलावा इनके एडवोकेट के अलावा सचिन न्यायमूर्ति सचिन दत्ता जी ने स्पष्ट रूप से आज जो कहा है उससे साफ जाहिर हो गया कि ये इन लोगों ने राजनीतिक बस केस दायर कराया और एक अच्छे वकील को दिया, उन्होंने कोशिश की, हालांकि उस पर वो उनकी वो खारिज कर दी गई। वो एक बात अलग है। वहीं पे आपको बता रहे हैं कि ईसी के प्रतिनिधित्व जो कर रहे करने वाले वकील सुरेश सूरी ने कहा, सुरेश सूरी ने कहा कि हम जवाब देंगे और मैंने ये देख लिया है, ऐसी कोई बात उन्होंने भी यह कहा और उनके हिसाब से भी ऐसी कोई एबनॉर्मल या कोई गलत बात नहीं हुई। उन्होंने कहा तब भी हम गौर करेंगे, क्योंकि उनके पास ऑलरेडी प्रूफ है इसके तमाम। वहीं आपको बताना है ये केस जो हुआ है शाहीन अब्दुल्ला बनाम भारत निर्वाचन आयोग, आप लोग समझ सकते हैं इसके याचिका के पीछे क्या मकसद होगा, ये आप लोग समझ रहे हैं। और ये वकील साहब अच्छे एडवोकेट हैं, इनको किस मकसद से लोगों ने ये जो केस दिया है, ख़ास तौर से भारत के लोकतंत्र को रोकने के लिए, चुनाव को प्रभावित करने के लिए और प्रधानमंत्री narendra modi को चुनाव प्रचार से रोकने के लिए, ताकि इंडी गठबंधन इंडी गठबंधन अपना कार्य कर सके, दूसरे के रथ को रोक के। परंतु हो गया उल्टा। एक कहावत है, जाको राखे साइया मार सके ना कोई। सही कहा गया, जाको राखे साइया मार सके। delhi हाई कोर्ट ने आज रिजेक्ट किया रजिस्ट्रेशन FIR के लिए अगेंस्ट pm modi के लिए। और सबसे बड़ी बात रही, जिस स्पीच से वायलेंस की बात कही जा रही, मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट की बात कही जा रही, आदर्श आचार संहिता के उल्लंघन की बात कही जा रही, नफरत भरे भाषण की, काश यदि वो इंडी गठबंधन के भी तमाम नेताओं ने इतने नफरत भरे भाषण दिए हैं, इतने नफरत भरे भाषण दिए, अगर उस पर भी गौर किया जाए तो कितना अच्छा होगा। सबसे पहले लोग अपने गिरावा में झांकें, फिर किसी के गिरावान पकड़ने की कोशिश करें। अगर ऐसा नहीं करते हैं, जो दूसरे के गिरावान पकड़ने की कोशिश करते हैं, याद रखिए उनके खुद आस्तीने जो हैं वो अपने आप आस्तीने उनकी फट जाती हैं, कपड़े उनके फट जाते हैं और वो बेनकाब हो जाते हैं। यहाँ पर भी यही स्थिति हुई कि इतना एक योजनाबद्ध तरीके से बहुत उम्मीद की जा रही थी कि शायद वो मोदी के रथ को रोक लेंगे, हो गया उल्टा। अब आपको बता रहे ईसी का प्रतिनिधित्व कर रहे वकील सुरेश सूरी ने स्पष्ट रूप से कहा कि भाजपा ने नोटिस का जवाब देने के लिए समय बढ़ाने की मांग की है।
और आश्वासन दिया है कि यदि आवश्यक हुआ तो उचित कार्रवाई की जाएगी। कई शिकायतों के बावजूद याचिकाकर्ता ने तर्क दिया कि ईसी ने प्रभावी कार्रवाई नहीं की है। याचिका में अन्य नेताओं के उदाहरणों का हवाला देते हुए कथित विभेदक व्यवहार के बारे में भी चिंता जताई गई, जिन्हें ईसीई की कार्रवाई का सामना करना पड़ा, जबकि pm modi को नहीं। इसमें राजस्थान के बांसवाड़ा और मध्य प्रदेश के सागर में pm modi के भाषणों का जिक्र किया गया, जहां उन्होंने कथित तौर पे congress party के बारे में बयान दिए थे। यहाँ हम आपको क्लियर कर दें, ऑलरेडी चुनाव आयोग के पर्यवेक्षकों के पास एक एक सेकंड की एक्चुअल रिकॉर्डिंग है। एक्चुअल रिकॉर्डिंग वो लोग पहले वॉच कर चुके हैं, वेट एंड वॉच। उनके लिए चाहे जितना बड़ा नेता हो, आयोग किसी को भी नहीं, अगर गलत है तो आयोग गलत कह देता है, परंतु यहाँ साजिश दूसरी है। यहाँ एक चीज़ और आई है कि अदालत ने इस बात पर जोर दिया कि वह ईसीई की कार्रवाई में हस्तक्षेप नहीं कर सकती और कहा कि ईसीई इस मामले को संबोधित कर रही। अदालत ने निष्कर्ष निकाला कि ईसीई द्वारा निष्क्रियता मानना निराधार था और निर्णय लेने की प्रक्रिया ईसीआई की स्वतंत्रता को दोहराया, ये अदालत ने कहा। अब आपको बता रहे हैं, इसके पहले चुनाव आयोग की टॉप पोस्ट रहने वाले चावला, जिनके ऊपर भ्रष्टाचार के बहुत आरोप थे, जो Congress के जेबी थे, आज भी इनके साथ रहते, तब भी रहते थे। इसके पहले भी चुनाव आयोग का जो सबसे बड़ा अधिकारी चावला थे। अभी पांच रोज पहले सोनिया जी के साथ, प्रियंका जी के साथ एक कार्यक्रम में भी उनकी फैमिली थी और पहले भी थे, उनके ऊपर खूब आरोप लगे, आरोप प्रमाणित हुए, परंतु उनके लिए उंगली नहीं उठाई गई। इसी देश के प्रधानमंत्री का, इसी देश के एक प्रधानमंत्री का बेटा वो चुनाव आयोग को उस समय हड़काता था और चुनाव आयोग को प्रभावित करता था, उसके लिए कुछ भी नहीं कहा गया, कुछ भी नहीं। तो Congress के उस पे ये आरोप नहीं, पक्के प्रूफ के साथ। यही एक वजह है कि Congress की इतनी तानाशाही थी कि सन उन्नीस सौ इकहत्तर में चुनाव आयोग के बार-बार ऑब्जेक्शन करने के बावजूद भी प्रधानमंत्री Congress का चुनाव लड़े, जीती। फिर हाई कोर्ट के जगमोहन सिन्हा ने कहा टोटल अनुचित साधनों का उपयोग किया, उनकी सदस्यता रद्द की। हालांकि उसका रिजल्ट रहा कि देश में आपातकाल Congress ने लगा दिया। जब चुनाव आयोग से मिली हुई भगत की बात Congress पे लगती है तो इमरजेंसी लगा देती, मीडिया को जेलों में डलवा देती, नेताओं को जेलों में डलवा देती। आदमी को, हर पार्टी को अपने अतीत पे देखना चाहिए, उन्होंने क्या किया है। आंधी बोई है तो तूफान काटेंगे और काटना ही होगा। दूसरे के उसमें ये फिर मैं कह रहा हूं, किसी के गिरावा में झांकने से पहले अपने गिरावा में झांकना चाहिए। ये हर लेडीज या जेंट्स का ये पहला काम है कि कहीं पर भी उससे पहले अपने आप को देखें। दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार।